हेलो एवरीवन, nav bharti परिवार में आप सभी का स्वागत है। मैं doctor Neeru Kaushik BEd second year के Environmental_Education पेपर ट्वेल्थ में आज आपको टॉपिक पारिस्थितिकी के प्रकार, प्रभावित करने वाले कारक व महत्व के बारे में पढ़ाऊंगी। इससे पहले के वीडियो में हमने पारिस्थितिकी के अर्थ और उसकी विभिन्न शाखाओं के बारे में जाना कि किस प्रकार से पारिस्थितिकी की अलग-अलग शाखाओं के अंतर्गत हम किन-किन विषयों का अध्ययन करते हैं। इसमें हम जानेंगे कि पारिस्थितिकी का संगठन स्तर क्या है, उसके विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं और किस प्रकार से एक पारिस्थितिकी हमारे लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। किंतु पारिस्थितिकी भी विभिन्न कारकों से प्रभावित होती है और यदि पारिस्थितिकी में असंतुलन होता है तो पर्यावरण के लिए वो बहुत ही अधिक हानिकारक होता है। तो अब हम जानते हैं कि पारिस्थितिकी के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं। types of ecology, इसमें पारिस्थितिकी के विभिन्न संगठन के जो स्तर हैं उनको दिखाया गया है इस डायग्राम में कि किस प्रकार से कहाँ से पारिस्थितिकी की शुरुआत होती है। जैसे कि ऑर्गेनिज्म लेवल पे, किसी एक इंडिविजुअल लेवल पे, उसके बाद पॉपुलेशन इकोलॉजी, किसी भी विशेष जाति के जो संख्या होती है जीवों की वो पॉपुलेशन है। उसके बाद कम्युनिटी, समुदाय। समुदाय का मतलब है कि किस प्रकार से विभिन्न प्रकार के जीव, अलग-अलग जाति के जीव वहाँ पाए जाते हैं, वह सामुदायिक पारिस्थितिकी है। फिर इकोसिस्टम, पारिस्थितिकी तंत्र, किस प्रकार से जैविक और अजैविक घटक एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। और लास्ट आता है ग्लोबल इकोलॉजी, वैश्विक पारिस्थितिकी, यानी एक पूरा जैवमंडल किस प्रकार से पारिस्थितिकी के रूप में कार्य करता है, इसके संगठन को इस डायग्राम में दिखाया गया है। इसके द्वारा भी आप अच्छे से समझ सकते हैं। ऑर्गेनिज्म लेवल है, फिर पॉपुलेशन इकोलॉजी, कम्युनिटी, फिर इकोसिस्टम, लैंडस्केप और ग्लोबल। ये डायग्राम सिर्फ इसीलिए आपको समझाने के लिए इसमें रखा गया है कि इंडिविजुअल में आप देखिए कि एक सिंगल फिश को दिखाया गया है, लेकिन पॉपुलेशन में उसी फिश को की संख्या को बढ़ा दिया गया है। ये सिर्फ इसलिए कि हम इस बात को समझ सकें कि जनसंख्या किसी एक विशेष जाति के समूह की बात हो रही होती है, तब उस विशेष क्षेत्र में जो विशेष जाति का जो समूह पाया जा रहा है वो जनसंख्या है। और जब समुदाय यानी कम्युनिटी की बात करते हैं तो वहाँ पर अलग-अलग जातियाँ पाई जा रही हैं, चाहे फिश है तो अलग-अलग तरह की फिश है, वहाँ पे प्लांट्स भी दिखाई दे रहे हैं, तो ये एक समुदाय का निर्माण कर रहे हैं। और इकोसिस्टम में जैविक और अजैविक घटक सब शामिल होते हैं। पहला प्रकार आता है जीव या शारीरिकी या व्यवहार पारिस्थितिकी। नाम से स्पष्ट आ रहा है व्यवहार पारिस्थितिकी या जीव शारीरिक पारिस्थितिकी, यानी किसी भी जीव का किस प्रकार से उसका शारीरिक संगठन है और उसका उसके वातावरण के साथ क्या व्यवहार है, या वह जीव उस विशेष वातावरण में किस प्रकार से अनुकूलित हो पाया है रहने के लिए, उसका अध्ययन हम व्यवहार पारिस्थितिकी के अंतर्गत करते हैं। इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि कोई भी विशेष जीव एक विशेष वातावरण में क्यों रह पाता है। फॉर एग्जाम्पल्स हम बात करें कि फ़िश की, तो फ़िश पानी में आसानी से स्विम कर सकती है, जबकि कोई अन्य जीव जंतु की बात करें, चाहे हम वो कोई गाय की बात करें, बकरी की बात करें, किसी की बात करें, तो वो पानी में क्यों नहीं तैर पाते? तो इस तरह से फिश का जो शारीरिक संगठन है वो इस प्रकार का है, उसमें अनुकूलन इस प्रकार का है कि उसमें फिन्स पाए जाते हैं, उसकी बॉडी है वो बोट शेप होती है, जिसके कारण कि वो पानी में आसानी से तैर सकती है। तो उसका शारीरिक संगठन पानी में तैरने के लिए अनुकूलित है। या बात करें कैमल की, तो कैमल का जो शारीरिक संगठन है वो एक डेजर्ट एनवायरनमेंट में रहने के लिए अनुकूलित होता है, जबकि अन्य जीव आसानी से मरुस्थल में सर्वाइव नहीं कर पाते। तो इनके इस व्यवहार का क्या कारण है, किस प्रकार से ये शारीरिक संगठन उनको उस वातावरण में रहने के लिए अनुकूलित करता है, या वो किस प्रकार से उस वातावरण के लिए लाभकारी है, इसके बारे में हम व्यवहार पारिस्थितिकी के अंतर्गत जानते हैं। नेक्स्ट है जनसंख्या पारिस्थितिकी। जनसंख्या जनसंख्या पारिस्थितिकी जनसंख्या पर केंद्रित है। एक ही समय में एक ही क्षेत्र में रहने वाले एक ही जाति के जीवों के समूह को हम जनसंख्या कहते हैं। इसके अंतर्गत जनसंख्या का आकार कैसा है, यानी कितना बड़ा उसका साइज है, डेंसिटी क्या है, यानी किसी विशेष पर्टिकुलर एरिया के अंदर कितने सदस्य या कितने लोग रह रहे हैं, घनत्व, जनसंख्या की संरचना कैसी होगी, किस प्रकार से वह आपस में एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, इसका अध्ययन या इसकी जानकारी जनसंख्या पारिस्थितिकी में मिलती है। यह जनसंख्या की प्रत्येक गतिशीलता में विभिन्न परिवर्तनों की व्याख्या करने की भी कोशिश करता है, जैसे कि संख्या क्यों बढ़ेगी और क्या यह आबादी के किसी अन्य पहलू जैसे कि इसके घनत्व को प्रभावित करता है। यानी अगर किसी विशेष एरिया की बात करें तो जनसंख्या किस क्यों बढ़ रही है, कारण क्या है जनसंख्या बढ़ने का, या जनसंख्या घनत्व बढ़ने का, या किस कारण से कोई एक विशेष जनसंख्या वहाँ पर बढ़ पा रही है और अन्य जनसंख्या या अन्य जाति के जीव वहाँ पर नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो उसका भी अध्ययन जनसंख्या पारिस्थितिकी के अंतर्गत हमें आ, मिलता है। नेक्स्ट है सामुदायिक पारिस्थितिकी। सामुदायिक, मैंने पहले भी आपको बताया था कि समुदाय की बात करते हैं तो हम बात करते हैं विभिन्न प्रकार की जातियों के जीव जंतु के। डायग्राम में आपको बर्ड्स भी दिखाई दे रहे हैं, तो जेब्रा है, लॉयन है, हॉर्स है, सभी प्रकार के अलग अलग जाति के जीव नजर आ रहे हैं और ये सब मिलकर एक समुदाय का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से कम्युनिटी इकोलॉजी के अंतर्गत जो सभी आबादी को एक क्षेत्र में रखती है उस समुदाय पर नज़र रखी जाती है। इसमें सभी विभिन्न प्रजातियों की आबादी शामिल है। यहाँ पर विभिन्न जातियों और कैसे उनकी संख्या, आकार, किस प्रकार से उनका आपस में इंटरेक्शन है, किस प्रकार से कोई एक विशेष आबादी पूरे समुदाय को प्रभावित करती है या उसको गतिशील बनाए रखती है, वो हमें उसका बारे में जानकारी सामुदायिक पारिस्थितिकी के थ्रू मिलती है। या ये कहें कि कोई भी एक विशेष आबादी, किसी भी एक विशेष जाति की आबादी में परिवर्तन पूरे समुदाय को बदल देता है कि पूरे समुदाय में परिवर्तन ला देता है, या कोई एक विशेष जा, जाति ही उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में क्यों ग्रो अप कर पा रही है, क्यों बढ़ रही है, अपनी संख्या को बढ़ा पा रही है, जबकि अन्य सदस्य या अन्य जाति के जीव किस प्रकार से उस समुदाय में कम होते जा रहे हैं, उनकी संख्या घटती जा रही है। तो सामुदायिक पारिस्थितिकी विज्ञान सामुदायिक संरचना, जैव विविधता और प्रजातियों के वितरण और प्रचुरता को प्रभावित करने वाले कारकों की भी जांच करता है। यानी सामुदायिक पारिस्थितिकी हमें बताता है कि किस प्रकार से उस विशेष क्षेत्र की जैव विविधता, यानी विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे जो अलग अलग जाति के पाए जाते हैं, वो किस प्रकार से उनका वितरण है और किस कारक की वजह से वो वहाँ पर अधिक संख्या में है या कम संख्या में है, ये हमें सामुदायिक पारिस्थितिकी के अंतर्गत पता चलता है। पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी दो शब्द हैं यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इकोसिस्टम, इकोलॉजी। इकोलॉजी की जो फंक्शनल यूनिट है, क्रियात्मक इकाई है, वो पारिस्थितिकी तंत्र होती है। पारिस्थितिकी तंत्र होता क्या है? जैविक और अजैविक घटकों का परस्पर संबंध, यानी किस प्रकार से जैविक घटक और अजैविक घटक आपस में संबंधित है, वह पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। और इकोलॉजी के अंतर्गत हम इनका अध्ययन करते हैं। दोनों में अंतर को समझिएगा आप लोग। इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी में जैविक और अजैविक घटकों के बीच के अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है, और पारिस्थितिकी तंत्र जैविक और अजैविक घटकों के बीच के परस्पर संबंध को बताता है, यानी उनका संबंध किस प्रकार का है। तो पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत यह जीवित जीवों का एक समुदाय है जिसमें कि विभिन्न जैविक घटक, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे हैं और उसके अजैविक घटक जिसमें कि हवा, खनिज पदार्थ, मिट्टी इत्यादि शामिल हैं, उनका परस्पर संबंध इकोसिस्टम कहलाता है। पारिस्थितिकी तंत्र के अध्ययन में कुछ प्रक्रियाओं का अध्ययन भी शामिल है। जैविक घटक और अजैविक घटक को जो जोड़ने का कार्य करते हैं वो करते हैं पोषक स्तर। जिस प्रकार से, किस प्रकार से एक घटक दूसरे घटक से पोषण प्राप्त करता है, यानी एक ट्रॉपिक लेवल से, एक पोषक स्तर से ऊर्जा का जो प्रवाह है, ऊर्जा का जो स्थानांतरण है, वो दूसरे पोषक स्तर पर किस प्रकार से जाता है, इसका जो, इसको जोड़ने का जो कार्य है वो पोषक स्तर और ऊर्जा प्रवाह करते हैं जैविक और अजैविक घटकों को आपस में जोड़ने के लिए। फिर है वैश्विक पारिस्थितिकी, ग्लोबल इकोलॉजी। ग्लोबल का मतलब पूरे विश्व, पूरी पृथ्वी की बात हो रही है, और यानी इस पृथ्वी को ही हम अगर एक इकोलॉजी के रूप में देखें तो वैश्विक पारिस्थितिकी पूरे विश्व के जीव मंडल को ध्यान में रखती है, जो कि सूक्ष्म जीव से लेके उच्च स्तर तक के सभी जीवों को इसके अंतर्गत शामिल किया गया है कि वह एक प्रकार से एक दूसरे से किस तरह से प्रभावित करते हैं, एक दूसरे के पर्यावरण को, और एक दूसरे से किस प्रकार से अंतःक्रिया करते हैं।
वैश्विक पारिस्थितिकी पूरी दुनिया को प्रभावित करने वाले सभी पारिस्थितिकी तंत्रों को समझने में भी महत्वपूर्ण है। यानी अगर पूरी दुनिया की बात करें, हम पूरे विश्व की बात करें, तो पूरे विश्व में विभिन्न प्रकार के जो पारिस्थितिकी तंत्र हैं, इस पृथ्वी पर अलग-अलग प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र पाए जाते हैं, चाहे वो जलीय हैं, स्थलीय हैं, स्थलीय में भी मरुस्थलीय हैं या ग्रासलैंड है या फॉरेस्ट इकोलॉजी इकोसिस्टम है। इन सबको समझने के लिए वैश्विक पारिस्थितिकी महत्वपूर्ण है। इसमें जलवायु और अन्य पर्यावरण भूगोल जैसे पहलुओं पर भी विचार के साथ-साथ सभी अलग-अलग बायोम को भी शामिल इसमें किया जाता है। ये डायग्राम है जिसमें देखिए आप ऑर्गेनिज्म यानी इंडिविजुअल लिविंग थिंग, एक संगठन सबसे लोअर लेवल का पारिस्थितिकी का, दूसरा फिर population, group of organisms of one type that live in the same area. ये देखिए एक ही तरह के बाइसन यहाँ पे दिखाए हुए हैं जो कि एक विशेष क्षेत्र में रह रहे हैं। फिर है कम्युनिटी की बात आ रही है तो populations that live together in a defined area, यानी एक विशेष क्षेत्र में अलग-अलग तरह के जीव जंतु रह रहे हैं। उसके बाद है ecosystem, community and its non living surrounding, यानी अजैविक कारक के साथ जो समुदाय के वहाँ के लोग हैं, समुदाय के जो जीव जंतु हैं वो किस प्रकार से रिएक्ट करते हैं। और लास्ट है biosphere, the part of earth that contains all ecosystems, यानी पृथ्वी जो कि विभिन्न प्रकार के विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्र को अपने में समाहित किए हुए है। कुछ पारिस्थितिकीय कारक हैं जो जीवधारियों की संरचना एवं कार्यों पर प्रभाव डालते हैं, उन्हें हम पारिस्थितिकीय या वातावरणीय कारक कहते हैं। पारिस्थितिकीय कारकों को चार भागों में बांटा गया है। पहला है जलवायुवीय कारक यानी क्लाइमेटिक फैक्टर। किसी भी एरिया की पारिस्थितिकी को प्रभावित करने के लिए प्रकाश, तापमान, जल, वर्षा, वायु इत्यादि इसके अंतर्गत शामिल किए गए हैं। स्थलाकृति कारक, इसके अंतर्गत स्थल की आकृति, यानी हम देखते हैं कहीं पर ऊंचान है, कहीं ऊंचाई है, कहीं ढलान है, कहीं पर आ, कहीं पर बहुत खुला एरिया है, मैदान है, तो वहाँ पर अलग-अलग एरिया में की जो पारिस्थितिकी है, वहाँ का जो जैविक अजैविक घटकों का अंतर संबंध है वो अलग-अलग प्रकार का होगा। ये कारक भी पारिस्थितिकी को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट है मृदीय कारक, एडेफिक फैक्टर। इसके अंतर्गत खनिज पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ, मृदा जल, मृदा वायु, यानी मृदा के विभिन्न जीव, इनकी आपसी अभिक्रिया किस प्रकार से होती है और वो किस प्रकार से वहाँ पर वहाँ पर रहने वाले जैविक और अजैविक कारकों को प्रभावित करते हैं। और लास्ट है जैविक कारक। इसके अंतर्गत सूक्ष्म जीव से लेकर जीवाणु, कवक या बड़े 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 जीव जंतुओं, उनमें किस तरह से आपस में संबंध है, यानी उनकी जैविक अंतःक्रिया किस प्रकार की होती है, सहजीविता है, परजीविता है, मृतोपजीविता है, ये किस प्रकार से ये जैविक कारक एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, ये भी एक वहाँ की पारिस्थितिकी के एक मुख्य प्रभावित वातावरणीय कारक के रूप में कार्य करता है।
जैविक अन्योन्य क्रिया। जैविक अन्योन्य क्रिया मतलब जीवों का जो समुदाय है वो किस प्रकार से एक दूसरे से इंटरेक्शन करता है, एक दूसरे को प्रभावित करता है विभिन्न क्रियाओं के माध्यम से। किसी भी क्षेत्र का जैविक समुदाय अन्योन्य क्रियाओं का एक जटिल नेटवर्क है। वह अन्योन्य क्रिया जो एक ही जाति के बीच, यानी एक ही जाति के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार से प्रभावित करते हैं, उसको हम कहते हैं इंट्रा स्पेसिफिक इंटरेक्शन यानी अन्योन्य क्रिया। जबकि वह अन्योन्य क्रिया जो अलग-अलग जातियों के सदस्यों के बीच होती है, यानी यहाँ पर दो अलग-अलग जाति के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार से प्रभावित करते हैं, एक दूसरे की क्रियाओं में किस प्रकार से या तो बाधा डालते हैं या लाभान्वित करते हैं, उसका हम, उसे हम कहते हैं इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन, इंटर स्पेसिफिक अन्योन्य क्रिया। इस डायग्राम के माध्यम से आप आसानी से समझ पाएंगे कि किस प्रकार से पर्यावरण के अंदर विभिन्न जैविक क्रियाएं पारिस्थितिकी के अंतर्गत संपन्न होती है। पारिस्थितिकी तंत्र के दो घटक होते हैं, एबायोटिक और बायोटिक। बायोटिक यानी जैविक, तो जैविक क्रियाओं के अंदर आते हैं जीव जंतु, पेड़ पौधे, किस प्रकार से वो आपस में इंटरेक्शन करते हैं, विभिन्न अन्योन्य क्रियाओं को संपन्न करके एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। इसमें है पहला सिम्बायोसिस। सिम्बायोसिस मतलब सहजीविता। सहजीविता में मतलब दोनों जीवों को या दोनों जातियों को आपस में एक दूसरे से लाभ होता है। और इसको फिर तीन भागों में इसके अंतर्गत आते हैं, पैरासिटिज्म, उसके बाद है आपका म्यूचुअलिज्म एंड कॉमेंसलिज्म, और दूसरा है कंपटीशन। कंपटीशन यानी प्रतिस्पर्धा, जातियों के बीच में किस प्रकार से प्रतिस्पर्धा होती है अपने आवास को लेकर, अपने भोजन या अन्य क्रियाओं को लेकर। और लास्ट है फीडिंग। आइए, ये चार्ट है जिसके माध्यम से हम विभिन्न जैविक जो कि अलग-अलग जातियों की बात है, अंतर प्रजातीय अंतःक्रिया को हम समझ सकते हैं। पहली आती है आपकी सहोपकारिता। सहोपकारिता जिसके अंतर्गत की इसको हम म्यूचुअलिज्म या ऑब्लिगेटरी सिम्बायोसिस भी कहते हैं। इसमें दोनों जाति, जाति ए और जाति बी, अगर प्लस का निशान है तो लाभ और माइनस का है तो हानि, और अगर शून्य है, जीरो है तो किसी भी प्रकार का कोई नुकसान या प्रभाव नहीं है। तो बात करते हैं यहाँ पर पहले म्यूचुअलिज्म सहोपकारिता की। तो सहोपकारिता में दोनों ही जातियों को लाभ होता है, यानी जाति ए और जाति ब दोनों ही एक दूसरे को प्रभावित करती हैं, दोनों ही एक दूसरे को लाभान्वित करती है। इसमें दोनों जाति के जीवित रहने के लिए इनका स्थायी रूप से एक साथ रहना आवश्यक है। अगर हम बात करें कि एक जाति अगर नहीं होगी तो दूसरी जाति को भी अपने अस्तित्व को बचाए रखने में नुकसान होगा, तो इसमें दोनों ही जातियों को लाभ होता है। इसका अगर एग्जाम्पल बात करें तो लाइकेन जो वनस्पति में है लाइकेन, वो उसमें वो दो शैवाल और कवक का एक सिम्बायोटिक रिएक्शन है, जिसके अंतर्गत शैवाल जो कि ग्रीन होते हैं तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं और कवक उनको जल अवशोषण और स्थायी, स्थायित्व प्रदान करने में या ज़मीन में फिक्सेशन के लिए हेल्प करते हैं। तो एक प्रकार से लाइकेंस में है कि शैवाल से तो उनको कवक को भोजन मिल रहा है और कवक से शैवाल को जल अवशोषण या जो स्थायी है वो स्थायित्व मिल रहा है बेस पे रहने के लिए। अगर दूसरा है सहभोजिता यानी कॉमनसेलिज्म। कॉमनसेलिज्म इसमें देख रहे हैं हम कि एक जाति को तो लाभ है, प्लस का निशान है, जबकि दूसरी जाति को ना तो कोई लाभ है और ना ही कोई हानि है। इसका एग्जाम्पल्स है एपिफाइट्स, अधिपादप। अधिपादप यानी वह जीव जो दूसरे पादप पर सहारा लेते हुए अपनी वृद्धि करते हैं। तो ये जो पादप है, जो अधिपादप है, ये अपना भोजन तो खुद बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, लेकिन इनको सपोर्ट के लिए या अपनी वृद्धि के लिए दूसरे पेड़ की या दूसरे वृक्ष की या दूसरे प्लांट की ज़रूरत होती है। तो जिस प्लांट पर ये सपोर्ट ले रहे हैं क्लाइंबर्स, यानी चढ़ रहे हैं सहारा लेते हुए, तो उस प्लांट्स को तो किसी प्रकार का ना तो लाभ हो रहा है ना हानि हो रही है, लेकिन इन क्लाइंबर्स को उसके, उससे सपोर्ट भी मिल रहा है और उसके कारण वो उसका सहारा लेते हुए अपने बेल है या कोई भी है वो वृद्धि कर रही है। तो इसमें एक को तो लाभ हुआ और दूसरे को ना लाभ हुआ ना हानि हुई। तीसरा है परजीविता, पैरासिटिज्म। तो परजीवी का मतलब है पर मतलब दूसरों पर और जीवन मतलब जीवन यापन कर रहे हैं, यानी जो जीव दूसरों पर अपना जीवन यापन करते हैं वो परजीवी हैं। तो वह जीव क्या होते हैं, या तो अंत्य परजीवी होते हैं या बहि परजीवी होते हैं। तो एक्टोपैरासाइट वो होते हैं जो बाहरी रूप से किसी भी उससे चिपके रहकर कोई भी, जैसे कोई फिश है उसके ऊपर बाहरी रूप से कोई जीव चिपक कर अपना भोजन ले रहा है, या शरीर के अंदर रहकर अगर अंत्य परजीवी के रूप में रहकर भी वो अपना पोषण प्राप्त करते हैं, तो इसमें एक जाति को लाभ है और दूसरी जाति को हानि है। तो लाभ किसको है? जो परजीवी है, यानी जो दूसरे के ऊपर निर्भर है, दूसरे से अपना भोजन प्राप्त कर रहा है। और हानि होती है होस्ट को, जिस होस्ट पर वह परजीवी के रूप में रह रहा होता है, उससे पोषण प्राप्त कर रहा होता है। नेक्स्ट है परभक्षण, प्रेडेशन, यानी नाम बता रहा है पर और भक्षण, यानी दूसरे का भक्षण करना। वह जीव दो जो दूसरे का शिकार करके उनका भक्षण करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं वो परभक्षी कहलाते हैं। इसमें भी क्या है, एक जाति को लाभ है और दूसरे को हानि है। लाभ जिस जाति को, जिस जा, जो जाति दूसरे का शिकार कर रही है वो है उसको लाभ है, और जिसका शिकार हो रहा है, जो मर रहा है, वह क्या है, उसको हानि है। तो परभक्षण में जो भक्षण करने वाला जो जाति है वो उसको लाभ होता है, और जिसका भक्षण हो रहा है वो हानि, उसको हानि हो रही है। लास्ट है प्रतियोगिता, कंपटीशन। आपको तो बहुत अच्छे से पता है कि कंपटीशन, अगर हम बात करें कंपटीशन की तो दोनों ही जातियों को नुकसान है, क्योंकि प्रतिस्पर्धा की बात आती है तो प्रतिस्पर्धा जीवों में अलग-अलग जातियों में विभिन्न चीज़ों को लेकर हो सकती है, चाहे वो भोजन के लिए हो, आवास के लिए हो या अन्य आवश्यक क्रियाओं के लिए हो। तो प्रतिस्पर्धा के अंतर्गत ऐसा देखा गया है कि दोनों ही को नुकसान होता है, ये दोनों पर ही नकारात्मक प्रभाव डालती है।
पारिस्थितिकी का महत्व। स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि पर्यावरण का जो संतुलन है वो पारिस्थितिकी पर निर्भर करता है। पारिस्थितिकी में असंतुलन पर्यावरण में असंतुलन क्रिएट करता है, पर्यावरण को हानि पहुंचाता है। तो फर्स्ट है, यह पर्यावरण संरक्षण में मदद करता है, यानी पारिस्थितिकी जो है वो पर्यावरण को सुरक्षित रखने, संरक्षित रखने, शुद्ध रखने में सहायता करती है। अगर पर्यावरण संतुलित है, अगर पारिस्थितिकी संतुलित है, अगर पारिस्थितिकी असंतुलित है तो पर्यावरण भी असंतुलित है। दूसरा है, उचित संसाधन आवंटन सुनिश्चित करता है। पारिस्थितिकी के अंतर्गत हमने पहले बात करी थी कि एक जो भी हमें प्राकृतिक संसाधन मिले हैं वह संसाधन सभी को उचित मात्रा में प्राप्त हो और सभी के लिए वह उपयोगी भी हो। इस प्रकार से पारिस्थितिकी के जब बात करेंगे तो पारिस्थितिकी हमें बताती है कि जो भी जैविक और अजैविक घटक है उनमें एक संतुलन बना रहना चाहिए और विभिन्न प्रकार के जो वातावरण के संसाधन है, जो प्रकृति के संसाधन है, वो एक दूसरे के लिए उचित मात्रा में उपलब्ध होने चाहिए। तीसरा है, पर्यावरण मित्रता को बढ़ावा देता है। इको फ्रेंडली बहुत नाम सुना है आजकल तो हर जगह बात इको फ्रेंडली की होती है कि अगर पर्यावरण को सुरक्षित रखना है, पर्यावरण को शुद्ध रखना है, पर्यावरण को संरक्षित रखना है तो क्या है, इको फ्रेंडली चीज़ों का इस्तेमाल करें। इको फ्रेंडली मतलब जो हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचा रही है, किसी प्रकार की कोई हानि नहीं पहुंचा रखी पहुंचा रही है। तो पारिस्थितिकी भी इको फ्रेंडली को बढ़ावा देती है। पारिस्थितिकी बताती है कि किस तरीके से हमें उन संसाधनों का प्रयोग करना चाहिए जो कि हमारे पर्यावरण को संतुलित रखें, पर्यावरण में किसी प्रकार की हानि ना पहुंचाएं। और लास्ट है, ऊर्जा संरक्षण को बढ़ाता है। ऊर्जा संरक्षण यानी ऊर्जा को जब एक रूप से दूसरे रूप में पहुंच रही है, एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर में पहुंच रही है, तो जैविक और अजैविक घटकों के बीच का जो आ, माध्यम है वो क्या है, ऊर्जा। और पारिस्थितिकी हमें बताती है कि किसी भी चीज़ में जो ऊर्जा संरक्षित है उसे संरक्षण को किस प्रकार से हमें संतुलित रखना है, किस प्रकार से विभिन्न जीवों के लिए वह ऊर्जा उपयोगी हो सके, विभिन्न क्रियाओं में उस ऊर्जा का उपयोग हो सके, उसे हमें पारिस्थितिकी उसके महत्व को हमें समझाती है। Thanks for watching, please like and subscribe.